सर फिरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना वाजवे कातिल में है वक्त आने पर बता देंगे तुझे ऐ आसमा हम अब इसे क्या बताएं क्या हमारे दिल में है माता जसा जिदियाद विच्श्री पैनी सहे विखे पारी मेला लगगा हुया सी संगतां दूरों दूरों पहुच्या हुया सन तेरा जन्वरी 1872 में परे दिवान विच मलेर कोटला दे पिन परवाही दे लंबरदार गुर्मुप सिंग ने खड़े होके अजही दर्दनाग विथ्या सुनाई कि सारी संगत सुनके सुन हो गए उस सिख ने हथ जोड़के संगत अग्गे बेंती कीती खालसा जी मैं दस नी सकता मेरी जुबान बोल नी सकती लानत है मेरे जिऊनते मैं उत्थे ही क्यों नहीं मर गया मेरे समने उस बेचारे बेजुबान बैलनूं वट दिता गया ही अकालपुर्ग बक्ष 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 साथ संगत मैं आपने पिंटो मलेर कोट लेनूं कुछ पैसे जमा कराउन जा रहा सां रस्ते विच मैंनू एक अराई दिसेया उसने बल्द उत्ते सबजी लती हुई सी ते आप उस उत्ते सवार सी पार नाड विलक दे बिचारे उस बल्द दा बुरा हाल सी उस दा दुख मैं थों देखिया ना गया उस बल्द दी हालत नू वेख के मैं उस अराई नू हेठा उत्रन ली कैद दता मेरे मना करनते उल्टा मेरे गड़ पै गया ते हथों पाई तक दी नौबत आ गई लोग अकठे हो गई पुलस आ गई ते पुलस वाले फड़के मैंनू कोटवाली ले गई ते उत्धों दा कोटवाल भी बड़ा कटड़ वादी सी एस बर्दनू एस सिखदे समने हलाल कर देओ ते एस सिखडेनू तके मार के बार कर देओ उस कोटवाल दी हैवानियत उस दियां अखा विच्चों साफ चलक रही सी मेरे कोड़ों एस सब देखिया ना गया बिना गर्दन दे तडप दे बल्दने मेरियां अखा दे सावे थाम तोड़ दता ते उस तो बाद मैंनू भी बुरी तरा मार्या कुटिया गया आपणी विथ्या सुना उंद्या हुया गुर्मुक सिंग दियां अखा विच्चों हंजू वह कुरे गुर्मुक सिंग दी विथ्या सुनके संगता विच्च रोहो दी लहर दोड़ गई पट्याला दे सकरोधी पिंड देखू के सरदार हीरा सिंग जोश विच बोल पए उन्ना दिया अखा विच बल्दे अंगार दस्ते सी वो एक नमा इतिहास रचन जा रहे हैं बहाद्रो अजे कालदी गाले इन्ना गोर्याने सिरी अमर सर सहे विच चार सिंगानू दें दिहाडे फांसी चाड़या अते रैकोट वेच तिन सिंगानू शिहीर कीता ते वेखो लुद्याने नर्दोसे सिंगानू फाहे टंगया एक कोई जियोणा है इस गाल नालो ता महुत चंगी है गुरू प्यारेो सेंग ना जुलम करदा है ना जुलम सहारदा है बगैरती दे जीमन नालों महुत चंगी है गरेज्जां दी शाय ते साड़े तार्मिक स्थान ना कोड बुच्चड खाने खलो आए जारेने रिश्या मुनियां दी तर्ती लहू ना रंगी पईया होन जुरूरत है सेर्तार दी बाजी लोण दी होन एस गोरी सरकार खलाफ वड़ी कारवाई करनी पवेगी उनना दे जोश नु देख दे होए सैंकडे सिख उनना दे नाल हो तुरे सद्गुरू राम सिंग जी ए सब देख के जथे धार हीरा सिंग जी नु बचन किता अजे पनीरी छोटी है जेडा कम तुसी तेग नल करना चाउन दे हो ओही कम असी माला नल कर देना है सिंगा ने सद्गुरू जी नु बेंती किती सान्नो गुरू तेख बहादर जी केंदे हन कि इस जुल्म खिलाफ तलवार चुकोते शहिदियां देो फिर सद्गुरू राम सिंग जी ने आख्या तुसी उनना दे हुकम दी पालना करो अते लांगरी नु केहा कि परशादा त्यार करो मैं आप अपने हथी इन्हा प्यार्या नु परशादा चकावांगा हीरा सिंग ने श्री सहेब नाल तर्ती ते लकीर खिची ते संगत वाल मुह करके अख्या जेस जेस ने सीह देना है ओ लीग टपे फिर एक एक करके सिंग लकीर दे दुझे पासे जान दे गए अते एक सुचाली दे करीब सिंगांदा जथा मलेर कोटले उत्ते हमला करणली त्यार हो गया अते पट्याला राज दे एक पिन रब्बों विखे जा रुक्या अगले दिन चोदा जन्वरी शाम नू मलोद दे किले ते तावा बोल देता अगले दिन स्वेरे सत वजे मलेर कोटला पहुँच गए फिर उना ने बुच्चर खाने ते हमला कर देता अना दा मुकाबला अंग्रेजी सरकार दि पुलिस अते र्यास्ती राजयां दे सिपाणिया नल गया जिस विच अपनी सुझर भीर्ता दा सुझोर देंदे हो नामतारी सिंगा ने बुच्चर मार र्यास्ती अते अंग्रेजी पोजां में पजा दिता समुन्द खान पठान जो बाद विच आया उसने जथे दे मोहरी सरदार जथे दार हीरा सीनू हत्थों हत्थी तलवार दी लड़ाई ले ललका रहा जथे दार जी कोडा लेके उसने सामने आखलोते अते उसने पहला वार घरनली केहा समुन्द खान ने तलवार चलाई अते टाल ना होन करके जथे दार जी ने खब्बी बाहां अग्गे कर दिती वार खाली गया पर इस नाल हत गुट नालो अलग हो गया जथे दार जी जोश विच आ गये ते रो विच उन्ना और वदा डलवार कुमा दिती जिस नाल समुन्द खान दा सिर ताड़नालो उतर के हिठा डिग पया जखमी हुई बाहा ते पट्टी बन के जथे दार हीरा सिंग जथे दी अगवाई कर दे गए अते आखन लगगे बापु जीदा होकम एना ही है असीता अगे काखनी तोड़ना सानु जिन्ना होकम गुरु तेग भादर जी दा सी ओ कर देता है जिन्ना ने कर जाना है ओ चले जाओ जिन्ना ने सी देना है ओ रहो मैता सी देना है सो देवागा जथे दार जी ने 16 जन्वरी स्वेर अपनी मर्जी नाल गिरफ तारी दित्ती अते रात शेरपूर थाने विच रहे लुध्याने दा डिप्टी कमिशनर कावन बहुत ही निर्दाई सी उसने अपने मन विच कुक्यानू सक्त तों सक्त सजामा देन दा फैसला किता होया सी ओ आम लोकां विच दहशत फिलावना चांदा सी तां जो अगे तों कोई अंग्रेज सरकार वियुद कुसक ना सके उनने अपने अख्तियारां तो बहर होके बिना मुकदमा चलाए भादर कुक्यानू तोपा नाल उडाउंदा हुकम सुना दिता सतारा जन्वरी 1872 मान मलेर कोटले दे नाल लगदे पिंच मान पूर्दे रकड विच सात्त तोपा गडियां गईयां सारे कुके कतार विच खड़े सन कुके तोपा वाल वेख-वेख विश्करा रहे सन एक अनोखा जलो उनना दे चहर्यां ते चलका मार रहा सी उनना दी सामनी कतार विच सरकारी अधिकारी पट्याला, नाबा, ते जीन दियां फोजां दियां टुकडियां खडियां सन ते हजारां दर्शक सारों की खडोते इस लासानी मौत दी खेट दे शुरू होन दी उडी कार रहे सन एक वारी सब्त जान्यानू तोप अगे उडाया जाना सी कावन ए सोचदा सी कि ओ सिरफ एक वार ही तोपा आगे उडायेगा बाकी आपे ही डारगे उस कोलों माफी मांगलानगे ते कहनगे कि ओ सद्गुराम सिंग्जी दे सिख नहीं पर जो कुछ उत्थे होया ओ सपने विच्वी नहीं सी सोच सकता कुक्या प्रती कावन दिकरूरता उस दियां अख़्ा विच्चो साफ दिखाई दे रही सी तोपची कावन दे कहनते तोप चलाउंदा है पर ओ नहीं चल दी इक वार, दो वार, तिजी वार भी नहीं चल दी सब हैरान हो जन देने फिर कावन तोपची बदलदा है तोप नहीं चल दी सद्गुरा दा कौतक देखके सब हैरान हो जन देने सिख्खा नू डराउन आया कावन खुद ही डार जन दा है अते फिर सिख्खा नू तोपवल पिट करके खड़े होनली कहन दा है तत जथे दार हीरा सिंजी बंगार ते होई आख देहन ओ बिल्या बहादर मौत बाल पिट नहीं कर दे जाद के मौत लाड़ी नू ब्याउन लई गानेवान के अंदेहन मैं पिट नहीं करांगा तू तोप चला ओ चाल पवेगी पर हमें पहिला तोप की ही लगाला है क्योंके हुण मेरे सद्गुर्दा खुक्म आ गया है तोप चल दी है सिंग असरीर पोटा-पोटा होते भीड़ा है सिंग जकारे छड़देहन अजब नजारा हो उठ़दाहै सब्त सब्त सिंग वारी-वारी आदेहन ते शहीदियां पाउंदेहन मैं राज के मुटे वर्याम सिंग जी तोप सामने खलो हो जानेहन तोप ची उना कोल आती कहनदा है ओ सिखा एक पास से हो जा क्यों मैं जथे नाडों विछड़ना नहीं चाऊंदा तू छेती कार दे तोप चला तेरा कद छोटा निशाना ठीक नहीं बैड़ दा जा चला जा तोप ची दे फिर मना करन दे बाद वर्याम सिंजी अकों हटे ते फटा फट इद्रों उद्रों तीमा इटा ते पत्थर तोप दे सामने इकठे करन लगपे फिर उना दे उपर खलो छाती तान आख दे हन ओन मेरा कद ठीक है चला तोप तोप चल दी है ते वर्याम सिंजी वी अपने शहीद होए साथिया नल जा मिल दे हन कावन दी मेम जो उस दोरान उते मौजूद सी उसने बारा साल दे विशन वेक के अपने पती कावन उस बच्चे ते रहम करन ली केहा पर कावन ना मन्या ते केहा कि जे ए कैदेवे कि मैं राम सिंग्धा सिख नहीं ताते मैं इस दी जिन्दगी बख्षते वांगा ए सुनके बिशन सिंग्धिया अख़्ा अंग्यारे वांग लाल हो गया उन्हें आख्या कि ओ जो भी कुछ बोलेगा ओ कावन दि कन विच बोलेगा जदो कावन ने कन लाके सुनना चाहया ता बिशन सिंग्ध ने एकदम ही कावन दी लम्मी दाड़ी फढ़के जोर नाल चटका मारया कावन दिया अख़्ा बहर आ गया उदी जान सुगड़ गया पास खलोते फौजियां कावन दी एह हालत देखी ता तलवार मार पेला हथ वड़ दिते ते फिर तलवार मार सिर तड़ना लो पक कर दिता बिशन सिंधा कोमल सरीर लहू विच्तारियां लाओं लगा बाद विच उजदा सरीर टुकड़े टुकड़े करके उजदी माता खेम कौर दी चोली विच पादिता गया माता दे चेरे ते शांती दे पावसन की उजदा बच्चा सिखी तो डोलया नहीं झाल